यहाँ दो मीटर की कॉटन की कपड़ा यूज़ कर रही हूँ। इसको काट के मैंने साइड से ये मैंने स्टिच नहीं किया है, बाद में मैं साइड पे पीको करूँगी। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं, ऐसे नॉर्मल जो कपड़ा होते हैं दो मीटर का ला के आप एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेके आप पेंट करके दुपट्टा बना सकते हैं। तो मैं थोड़ी स्पेस छोड़ के यह कर रही हूँ और दुपट्टा के नीचे यहाँ मैं कार्डबोर्ड यूज़ कर रही हूँ। अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं जैसे शिफॉन का, तो आप ज़रूर फ्रेम का यूज़ करें। और यहाँ मैं कलर के लिए लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। बस मैं यही कलर यूज़ करने वाली हूँ और कोई आ, दूसरा कलर मैं यूज़ नहीं करने वाली हूँ, बट आप अपने पसंद के कलर यूज़ कर सकते हैं और दो तीन शेड भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली साइड पे, सारे साइड पे हमें इस तरीके से पहले ब्रॉड एक बॉर्डर कर लेना है और इसके लिए मैं यहाँ दस नंबर के फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इससे भी थोड़ी सी पतली चाहते हैं तो आप आठ नंबर ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। अब उसके ऊपर एक मतलब थोड़ी सी छोटी, इसके लिए मैं यहाँ छः नंबर की फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये लाइन भी इसके ऊपर से ही होगा, सारे चारों साइड पे ही होगा। ये ही करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम लगेगी ऑनेस्टली, नहीं तो बाकी की डिज़ाइन बहुत ज़्यादा सिंपल है। एकदम ध्यान से करें और ताकि कलर इधर से उधर ना हो जाए। हाथ से कलर बहुत इधर उधर हो जाती है। मेरे साथ ऐसा हुआ है, ये दुपट्टा के अंदर भी आप देखेंगे बाद में इधर उधर हो जाती है कलर, मेरे हाथ से गलती से <laughs> हो चुकी है। आप ध्यान से करना। तो यहाँ आप दो नंबर या ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। अगर दो नंबर करेंगे तो थोड़ी सी ब्रॉड होगी और ज़ीरो नंबर से थोड़ी सी पतली टाइप की होगी। तो यहाँ फ्लावर भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। आप चाहते हैं तो ये फ्लावर दूसरे कलर से भी बना सकते हैं, वो भी बहुत खूबसूरत होगा। क्योंकि ये बहुत डार्क टाइप की, मरून टाइप की रेड है तो आ, मैं यहाँ लाइट कलर की यूज़ कर रही हूँ। आप भी लाइट कलर की यूज़ करें। अगर आप बहुत डार्क कलर की दुपट्टा के ऊपर ट्राई करते हैं तो। अगर आप लाइट कलर के कपड़े के ऊपर ट्राई करते हैं तो ज़रूर डार्क कलर की, डार्क कलर की कलर ही यूज़ करें, I mean paint colour dark use करें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये फ्लावर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सिंपल है। इसको आप दो नंबर के राउंड ब्रश से इजीली बना सकते हैं, बहुत आसान है। अगर आप चाहते हैं तो आप पहले पेंसिल से मार्क भी, आउटलाइन भी कर सकते हैं, उसके बाद भी बना सकते हैं। और एक बात ये क्या, क्योंकि ये कलर है, हम हाथ से ही इसको पेंट करते हैं, आई मीन डिज़ाइन करते हैं, तो आ, सबको डर लगता है कि आफ्टर वॉश ये आ, कलर उतर जाएगी, बट ऐसा कुछ नहीं है। कलर इस तरीके से रहते हैं अब अब वॉश के बाद भी, बट आप आ, कभी भी इसको मशीन के अंदर मत डालिए, आप इसको हाथ से ही हमेशा वॉश करें। और कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या फिर इजी के साथ, या फिर आप शैम्पू का भी यूज़ कर सकते हैं।
बस और इसके बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद, तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कलर छूटने की कोई बात नहीं है। तो ये देखिए यही फ्लावर हमें करना है, बहुत ज़्यादा टिपिकल मतलब बहुत ज़्यादा टफ वाले कुछ नहीं है, बहुत आसान है। तो एक साइड पे मैंने कर लिया है और ये जो बॉर्डर है इसको आप चाहे तो इस साइड पे भी बना सकते हैं। मैं यहाँ सिर्फ ये जो ऊपर की जो है ये बनाऊंगी, यहाँ फ्लावर नहीं बनाऊंगी क्योंकि मैं अंदर में फ्लावर बनाऊंगी। तो इस साइड पे भी फ्लावर बनाऊंगी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए पहले तो अच्छे से बॉर्डर ये सब कर लीजिए, उसके बाद ही करना, तो काम बहुत आसान हो जाएगी और जल्दी हो जाएगी। बहुत आसान है, बस टाइम थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी क्योंकि ऑल ओवर आपको अगर ये करना है, बॉर्डर है तो थोड़ी सी टाइम तो लगेगी। अभी आ, मैंने पेंटिंग जस्ट ख़त्म किया है तो मेरी अभी <laughs> शोल्डर थोड़ी सी पेन हो रही है और क्योंकि ये बहुत लंबा भी है तो ये जो फ्लावर है ना, इसको हम अंदर भी करेंगे ताकि एक, एक मिक्स और मैच हो जाए। बहुत अच्छा भी लगता है ये फ्लावर, बहुत आसान भी है इसको बनाना। सबसे पहले तो इस तरीके से राउंड कर लीजिए, उसके बाद कलर फिल कर दीजिए। अब उसके साइड पे और एक बार आ, सर्कल कर लीजिए इस तरीके से। अब ये दो नंबर राउंड ब्रश से ही आपको इस तरीके से फ्लावर बना लीजिए। बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आपको थोड़ी सी भी ये टफ लगते हैं ना तो आप पहले पेंसिल से आउटलाइन बना के भी इसके ऊपर कलर कर सकते हैं, बट बहुत लाइट करके करें, नहीं तो बाद में कलर उसके ऊपर नहीं, अगर नहीं आते हैं ना तो उसकी थोड़ी हार्श लाइन रह जाती है पेंसिल की। तो यही फ्लावर हमें सारे दुपट्टा के ऊपर बनानी है। आप देख सकते हैं बहुत आसान है, तो इसको ज़रूर ट्राई करना। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और मुझे भी अच्छा लगेगा। <laughs> और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो ये देखिए आफ्टर कंप्लीट मैंने दोनों साइड पे भी कर लिया है। बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी है। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Take care. Bye.